सोचती थी, सरकार की इकोनॉमी की आवश्यकता होती थी, उस आवश्यकता को ये फुलफिल कर रही थी और उस आवश्यकता के अनुरूप इसमें इंप्रूवमेंट या चेंजेस किए गए थे। तो जो आज हमारा टॉपिक बन रहा है वो टॉपिक हमारे पास है फेरा एंड फेमा, ठीक है। तो फेरा जो हमारे पास है इसका तात्पर्य ये होता है foreign exchange regulatory act. Regulatory act का मतलब होता है कि जो विदेशी मुद्रा हमारे देश में आ रही है, सपोज दैट कोई अमेरिका से आ रहा हमारे कंट्री में अपनी मुद्रा को लेकर के, इन्वेस्टर क्या आएँगे, अब हमारी रुपीज तो लेके नहीं आएँगे, ये अपने साथ अमेरिका वाले क्या लेके आएँगे, डॉलर लेकर के आएँगे। कोई लंदन से आ रहा हमारे यहाँ इन्वेस्टमेंट करने तो वो क्या करेगा, पाउंड लेकर के आएगा, ठीक है। इसी तरह आपके पास युआन लेकर के आएँगे, आपके पास जापान से येन लेकर के आएँगे, हर कंट्री अपनी मुद्रा को लेकर के यहाँ पर आ रही थी, ठीक है। अब हमारे पास जब हमारी कंट्री में आ रहे थे तो हमको एक डर लग रहा था कि ये जो कंपनी इन्होंने बनाई है, इस कंपनी में इन्होंने विदेशी मुद्रा लगाई है, उससे हमारे देश में पहली चीज कि गलत डायरेक्शन में इकोनॉमिक डेवलपमेंट ना हो जाए। गलत डायरेक्शन का मतलब होता है कि ऐसी इंडस्ट्री ना लगने लगे जिस इंडस्ट्री की हमको रिक्वायरमेंट नहीं है या हमारे यहाँ लेबर नहीं है। मान लीजिए एक काम करो, एआई टेक्नोलॉजी लगा देते उस समय, एआई टेक्नोलॉजी की कंपनी आप लगा देते उस समय 1990 के आसपास भारत में आप यहाँ लगा देते, हमारे देश में कोई इंजीनियर नहीं मिलता एआई टेक्नोलॉजी का। ये अलग बात है कि उस समय एआई नहीं था, लेकिन मैं ये कहना चाहता हूं कि अगर बहुत हाई फाई टेक्नोलॉजी भी हमारे देश में आती, किसके, वाया FERA के, तो हमारे देश में एम्प्लॉयमेंट जनरेशन में उसका रोल बहुत कम रहता। तो हमको जो फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेटरी एक्ट था इसको हमको रेगुलेट करना था, इसके लिए नियम बनाने थे ताकि हमारे देश के इकोनॉमिक डेवलपमेंट के साथ वो चीजें अलाइन हो सकें, हमारी नीड्स के अकॉर्डिंग वो हो। और ये विदेशी मुद्रा कहीं हमारे इकोनॉमिक ग्रोथ पाथ को क्या हो जाए, डाइवर्ट ना कर दे, ठीक है। तो फेरा जो था फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेटरी, रेगुलेटरी का मतलब होता है कि अगर मैं अपने स्टूडेंट को रेगुलेट करूं, रेगुलेट का मतलब आप कितने बजे पढ़ोगे, आप कितने बजे खाना खाओगे, आप कितने बजे ये करोगे, तो मैं मानता हूं कि एक टारगेट आप अचीव कर लोगे। सपोज दैट अगर आपने आईएएस का टारगेट रखा तो आप आईएएस का टारगेट अचीव कर लोगे, लेकिन अदर टारगेट से आप रेगुलेट करने में थोड़ा विमुख हो जाओगे, ठीक है। विमुख होने का मतलब क्या होता कि मल्टी डायमेंशनल डेवलपमेंट का जो कॉन्सेप्ट है वो नहीं अचीव कर पाओगे। तो यहाँ पर यह था कि हमारी जो विदेशी मुद्रा आ रही थी उसको रेगुलेट करने का काम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कर रही थी कि वो मुद्रा किस इंडस्ट्री में आएगी, कितनी मात्रा में आएगी, री इन्वेस्टमेंट कितना होगा, यानी एवरीथिंग जो होता है regulate by regulating by government of India. तो इससे हमारी जो विदेशी मुद्रा थी वो कंट्रोल में थी। समझ में आया? कंट्रोल में थी कि मतलब जब सारा रेगुलेशन का काम हम ही बनाएँगे तो हमारे पास हमको अब ये विदेशी मुद्रा से डर किस बात का। और विदेशी मुद्रा का मैंने बताया था डर बहुत ज्यादा था, क्योंकि भारत जो परतंत्र हुआ था वो एकमात्र कंपनी आई थी, ईस्ट इंडिया कंपनी आई थी। और ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी, इंडिया कंपनी, इस कंपनी ने पूरे देश को परतंत्र कर दिया था। तो हमको इतना ज्यादा डर था कि एक विदेशी कंपनी हमारे देश पे शासन कर लेगी, और वो शासन पूरे कितने साल तक, डेढ़ सौ वर्षों तक लगातार चला। ठीक है, सौ डेढ़ सौ वर्षों तक जब लगातार चला तो कहीं ना कहीं मुझे डर था, हमें डर था। दूसरा, विदेशी मुद्रा के कॉन्सिक्वेंसेस हम देख सकते हैं कि इनमें विदेशी मुद्रा जो होती है वो लाभ का यानी प्रॉफिट का अधिक पार्ट अपने देश में ले जाती है, जिससे मुद्रा का प्रवाह हमारी कंट्री में कम हो जाता है। परिणाम स्वरूप क्या हो जाता है, हमारे देश का इकोनॉमिक ग्रोथ भी कम हो जाता है। मॉनेटरी इकोनॉमिक्स आपकी बताती है कि अगर लाभ का अधिक भाग हमारे देश से अब्रॉड में चला जाएगा तो उसके परिणाम स्वरूप जो मूल्य वृद्धि के लाभ हैं उस मूल्य वृद्धि के लाभ से वो देश वंचित हो जाएगा। परिणाम स्वरूप देश का इकोनॉमिक ग्रोथ कम हो जाएगा और इकोनॉमिक ग्रोथ कम होने के परिणाम स्वरूप इंप्लॉयमेंट इनकम जनरेशन भी देश की बहुत ज्यादा प्रभावित हो जाएगी। क्लियर है? अब देखिए यहां पर कि अब हम विदेशी मुद्रा को जब कंट्रोल कर रहे हैं तो हमको कोई डर ही नहीं था। लेकिन अब आप देखिए उन्नीस सौ इक्यानवे की आप न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी 24 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे को आपने नई इकोनॉमिक पॉलिसी बनाई और इकोनॉमिक्स पॉलिसी का नाम आपने रखा LPG, liberalisation, privatisation and globalisation. तो अगर आप फेरा के साथ एलपीजी लागू करना चाहते हैं तो दैट इज इम्पॉसिबल. हम कहते हैं कि हमारे बच्चे का मल्टी डायमेंशन डेवलपमेंट हो, लेकिन नहीं, वो बच्चे कितने कदम बढ़ाएँगे वो मेरे अनुसार बढ़ाएँगे, नहीं हो सकता है। अगर आपको इकोनॉमी में लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन एंड ग्लोबलाइजेशन की पॉलिसी को इंप्लीमेंट करना है तो आपको फेरा को हटाना होगा। फेरा क्या था? कुछ लोग इससे नाराज थे। क्यों? क्योंकि आप कह रहे थे कि री इन्वेस्टमेंट 40% हो सकता, सपोज दैट एग्जांपल है, लेकिन नीड्स कितनी थी? 50% की। लो, हम 10% नहीं कर सकते, हमारी नई एक अच्छी मशीन आनी थी वो नहीं आ सकती है। कुछ पूंजीपति कह रहे थे कि जब हम पूंजी लेकर के आ रहे हैं तो रेगुलेट आप क्यों कर रहे हो, हमको करने दीजिए ना काम।
ठीक है, तो जो फेरा था वो बहुत बड़ा बैरियर था एलपीजी के रास्ते में लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन एंड ग्लोबलाइजेशन के पाथ पे। इसलिए सरकार ने सोचा कि अब हमारे पास जब हम पूरी इकोनॉमी को लिबरल कर रहे हैं, प्राइवेट सेक्टर को इनवाइट कर रहे हैं, वर्ल्ड को ग्लोबल इकोनॉमी में कन्वर्ट कर रहे हैं, तो आखिर हमको फेरा को फेमा में कन्वर्ट करना होगा। और फेमा क्या था? फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट था। रेगुलेटरी और मैनेजमेंट में बहुत बड़ा डिफरेंस था। मैनेजमेंट का मतलब होता है कि हम चीजों को मैनेज कर देंगे, मैनेज करने की पॉलिसी हम बनाएँगे, लेकिन उनको रेगुलेट करना हम उस इन्वेस्टर को दे रहे हैं कि आप रेगुलेट करिए उस पैसे को। ठीक है, पापा आपको पैसे मैनेज करके दे दें, बेटा कौन सी बुक खरीदनी वो आप खरीदना। तो that is called FEMA. FERA क्या था? पापा ने पैसे दिए और उन्होंने क्लासिफिकेशन कर दिया कि आपको इतना रूम रेंट पे खर्च करना है, इतना आपको बुक्स में खर्च करना है, इतना आपको टैक्सी पे खर्च करना है, इतना आपको मोबाइल रिचार्ज पे खर्च करना है, एवरीथिंग is fix. तो आप क्रिएटिव काम नहीं कर सकते हो। But foreign exchange management act ये बताता है कि इसके अंतर्गत आपके देश में इन्वेस्टर फॉरेन करेंसी लेकर के आ जाते हैं, फॉरेन कैपिटल लेकर के आ जाते हैं, मैनेजमेंट सरकार कर देती है और उसके रेगुलेशन का काम उस कंपनी को दे दिया जाता है। अब क्या हुआ, जितने हमारे देश के पूंजीपति थे बड़े खुश हो गए। खुश होने का मतलब यह हुआ कि अब उनको स्वतंत्रता मिल गई कि वो कोई भी डिसीजन ले सकते हैं कि मैं कितने पैसे का, कितनी कैपिटल की मैं मशीनें अपग्रेड कर लूं, कितने कैपिटल से मैं क्या काम करूं कि आ, क्या कहते कच्चा माल मंगा लूं, कितनी चीज़ों को हम कहां पर री इन्वेस्टमेंट कर लें, एवरीथिंग वो डिसाइड अप करने लगे थे। तो इससे क्या हुआ, हमारी इकोनॉमी लिबरल हो गई। अब पूंजीपति अच्छे से सोच सकते थे और पूंजीपतियों को गलत डायरेक्शन में मनी ना चाहिए, नहीं कि आप कोई ऐसी इंडस्ट्री लगाने लगो जो हमारे देश के लिए घातक हो, तो उसका मैनेजमेंट क्या करेगी, हमारी टीम करेगी, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की टीम करेगी। तो यानी हमारी जो फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेटरी एक्ट था वो कन्वर्ट होकर के फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट के रूप में कन्वर्ट हो गया, जो हमारी इकोनॉमी के लिए बहुत सुखद रहा, बहुत सुखद रहा। बहुत सुखद का मतलब यह होता कि सभी लोग बहुत खुश थे। तो ये था इसका कॉन्सेप्चुअल फ्रेमवर्क, मैंने आपको साथ डिस्कस किया। अब आइए इसके डीप में और चलते हैं। पहली बात, फेरा और फेमा में क्या अंतर होता है, प्रश्न अधिकतर पूछा जाता है। अब मुझे नहीं लगता कि इस लेक्चर के बाद अब आपको नहीं समझ में आए। 1973 में विदेशी विनिमय नियमन अधिनियम रेगुलेशन एक्ट बना था, पारित किया गया था, जिसका मुख्य उद्देश्य था विदेशी मुद्रा का सदुपयोग निश्चित निर्धारित करना, कि उसका बेस्ट यूज किया जाए।
बेस्ट यूज कौन डिटरमाइन करता था? ये best use government of India determine करती थी, इनका जो आपका इंडस्ट्रियल डिपार्टमेंट था वो डिटरमाइन करता था, ठीक है, ताकि क्या होता, मिस यूज ऑफ द मनी ना होने लगे, लोग लग्जरियस कमोडिटी ना खरीदने लगे, या क्या होता डायरेक्शन ऑफ द मनी जो फॉरेन एक्सचेंज की थी वो कहीं अदर जगह पर ना हो जाए, ठीक है। अब हमारे पास लेकिन ये कानून देश के विकास में बाधक बन गया। क्यों बाधक बन गया? क्योंकि इससे अब जो कैपिटलिस्ट थे, पूंजीपति थे, वो एक लिमिटेड डायमेंशन में ही सोच सकते थे और इन्वेस्टमेंट कर सकते थे। इस कारण से दिसंबर 1999 में संसद के दोनों सदनों द्वारा फेमा को प्रस्तावित किया गया तथा राष्ट्रपति महोदय जी के अनुमोदन के बाद 1999 में फेमा के नाम से जो फेरा था, फेमा प्रभाव में आ गया। फेरा वास्तव में रिस्ट्रिक्शन था, उसमें रिस्ट्रिक्शंस था और पूंजीपति उतना स्वतंत्र निर्णय नहीं ले पा रहे थे, लेकिन फेमा उस समय की नीड सी थी, क्योंकि लिबरलाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन और प्राइवेटाइजेशन की पॉलिसी हमने इंप्लीमेंट की थी और इसको ऑपरेट करने के लिए, इसको इकोनॉमी में इंप्लीमेंट करने के लिए, चलाने के लिए हमको फेरा को फेमा में कन्वर्ट करना बहुत ज़्यादा आवश्यक था। बहुत ज़्यादा पूछा गया है प्रश्न कि फेरा और फेमा कब आया? 1973 में फेरा आया और 1999 में फेमा आया, संसद के दोनों सदनों द्वारा पास होने के परिणाम स्वरूप। अगला है ब्रिटिश शासन के दौरान, देखो जब इसका मैं थोड़ा सा बैकग्राउंड भी लेता हूं कि जब हमारा कहता है ब्रिटिश शासन था, हमारा परतंत्र था देश, तो उस समय विदेशी मुद्रा बहुत सीमित मात्रा में होती थी। इस कारण सरकार देश में इसके आवागमन पर नजर रखती थी, किस सेक्टर में आ रही विदेशी मुद्रा, किस चीज पर प्रयोग हो रही है, क्योंकि उस समय हमारी इकोनॉमी क्लोज्ड इकोनॉमी थी। आपने कीन्स का थ्योरम पढ़ा होगा, आपने क्लासिकल अप्रोच पढ़ा होगा, तो उसमें हर जगह देखो एक एजम्पशन ली जाती है, द इकोनॉमी इज क्लोज्ड. पहले ग्लोबलाइजेशन का उतना कॉन्सेप्ट नहीं हुआ करता था, ठीक है। जब हमारी इकोनॉमी लिबरल हुई, न्यू इकोनॉमिस्ट आए और कीन्सियन जैसा इकोनॉमिस्ट आया और उन्होंने वर्ल्ड लेवल पर जो ग्लोबलाइज, जो आपके पास ओपन इकोनॉमी के इंपैक्ट थे उनकी स्टडी मैथमेटिकल रूप से प्रेजेंट की, तब लोगों को पता चला अच्छा open economy that is very good, जो हमारे लिए बहुत बेस्ट होती है। पहले उसके पहले सब क्लोज्ड इकोनॉमी में बड़ा विश्वास करते थे कि इकोनॉमी को क्लोज्ड होना चाहिए था, नहीं तो हमारे मनी फ्लो हो जाएगी, मनी फ्लो हो जाएगी तो हमारे लिए प्रॉब्लम जनरेट होगी। तो उस कॉन्सेप्ट को यहाँ पे तोड़ा गया। तो पहले क्लोज्ड इकोनॉमी थी, तो क्लोज्ड इकोनॉमी के अंतर्गत फेरा बहुत अच्छा क्या था, इंपैक्टफुल था। लेकिन जब इकोनॉमी का आपका स्ट्रक्चर चेंज होकर के ओपन इकोनॉमी में कन्वर्ट हो गया तो अब फेरा वहां पर वाइबल नहीं रह गया था। अब हम ओपन इकोनॉमी के अंतर्गत फेरा की आवश्यकता की गई और फेरा हमारे यहां आया भी, फेमा आया भी हमारे यहां। तो उन्नीस में विदेशी विनिमय अधिनियम फेरा पारित किया गया, जिसका उद्देश्य था विदेशी मुद्रा का सदुपयोग करना। लेकिन यह कानून देश के विकास में बाधक बन गया। इस कारण सन 1973 के स्थान पर फेमा जो था वो 1999 में आपका आ गया। उसके बाद क्या होता है कि ये अनुमोदन के बाद 1 जून 2000 को फेमा पूरी तरह से इकोनॉमी में प्रभाव में आया था। पास कब हुआ? दिसंबर में इसको रखा गया था 1999 में, तो पास यहां पर हुआ। देखो क्वेश्चन का नेचर समझना एग्जाम में। फेमा पास कब हुआ? दिसंबर 1999 में। प्रभाव में कब आया, यानी इंप्लीमेंट कब हुआ प्रॉपर तरीके से? 1 जून 2000 को फेमा पूरी तरह से इंप्लीमेंट इकोनॉमी में किया गया। दोनों चीजें अलग-अलग होती हैं। कुछ बच्चे होते हैं इसमें टिक करके आते हैं, वो क्वेश्चन का नेचर नहीं पढ़ पाते हैं। तो ये आपको देखना पड़ेगा कि क्या हुआ, अधिनियमित कब हुआ ये पूछा जा रहा है कि प्रभाव में कब आया ये पूछा जा रहा है। ये प्रश्न का नेचर बहुत देखिएगा गौर से। नाउ द नेक्स्ट है फेरा का, का काम क्या था? फेरा जो आपका था F E R A, FERA क्या था? विदेशी भुगतान पर नियंत्रण लगाना कि हम ज्यादा जो फॉरेन डेप्ट है, फॉरेन आपके पास बैलेंस ऑफ पेमेंट है, उस पर ज्यादा अधिक खर्च ना करें ताकि हमारी विदेशी मुद्रा कंट्रोल्ड में रहे। पूंजी बाजार में काले धन पर नजर रखना कि ब्लैक मनी तो हमारी इकोनॉमी में नहीं जनरेट हो रही, इसलिए फेरा को लाया गया। विदेशी मुद्रा के आयात और निर्यात पर नजर रखना कि जो हमारे पास फॉरेन मनी है उसका हम लोग इंपोर्ट या एक्सपोर्ट कर रहे हैं, उस पर हम अपनी नजर को रखते थे। विदेशियों द्वारा अचल संपत्तियों के खरीद को नियंत्रित करना कि विदेशी जो है वो क्या देश में हमारे पास क्या होता है कि जो अचल संपत्तियां क्या ज्यादा खरीद रहे हैं, इनको भी कंट्रोल करना था। आगे इस कानून को देश में तब लागू किया गया जब देश का विदेशी पूंजी भंडार बहुत खराब हालत में था। ठीक है, फेरा लगने के कारण हमारे देश में इतना कम विदेशी मुद्रा बचा था कि हमारे लिए इकोनॉमी को सरवाइव करना मुश्किल पड़ रहा था। अब मुश्किल क्यों पड़ रहा था? देखो, हम दाल चावल आटा हमारे देश में हो रहा है, लेकिन केवल हम इससे काम तो नहीं चला सकते थे ना। हम पेट्रोलियम पदार्थ खरीद रहे थे विदेश से। जब हम पेट्रोलियम पदार्थ खरीदते थे तो उसके बदले में हमको फॉरेन करेंसी पेमेंट करनी पड़ती थी, इसलिए हमको फॉरेन करेंसी चाहिए। फिर हम क्या करते थे, मेडिसिन बाहर से खरीदते थे। जब मेडिसिन बाहर से खरीदते थे तो इसके लिए विदेशी मुद्रा चाहिए होगा। फिर हम बहुत से चीज़ें ऐसी थी जो विदेश से इंपोर्ट करते थे, उसके लिए विदेशी मुद्रा चाहिए। और इसके परिणाम स्वरूप जब हमारे देश में विदेशी मुद्रा ज़्यादा आ नहीं रही थी और हमारी मुद्रा ज़्यादा जा रही थी तो हमारे देश में विदेशी मुद्रा का क्राइसिस जनरेट हो गया। और जब हमारे देश में इसका क्राइसिस जनरेट हो गया तो इसके परिणाम स्वरूप हमको इसके मैनेजमेंट पर बात करने लगी कि नहीं, हमको जो फॉरेन करेंसी एक्सचेंज फ्लो है, इनफ्लो को हमको बढ़ाना होगा, आउटफ्लो को हमको रोकना पड़ेगा। तो इस तरह करके हमको चीजों को थोड़ा सा नए तरीके से सोचना पड़ा।
ठीक है, नाउ द नेक्स्ट है फेमा। फेमा देखो आया 1999 में, जब फेमा आया और 2000 में ये इफेक्टिव इंप्लीमेंट हुआ, सन 2000 में इफेक्टिव इंप्लीमेंट हुआ, तो इसका लक्ष्य था विदेशी भुगतान और व्यापार को बढ़ावा देना। देखो साफ-साफ था, इकोनॉमी को ग्लोबलाइजेशन करने की बात कर रहा है, ये इकोनॉमी को ओपन करने की बात कर रहा है। क्लोज्ड इकोनॉमी के कॉन्सेप्ट को यहां से हमने छोड़ दिया था। ठीक है, क्लोज्ड इकोनॉमिक कॉन्सेप्ट। अब हम विदेशी भुगतान और व्यापार को बढ़ावा देना, यानी जो हमारे पास फॉरेन ट्रेड है उस फॉरेन ट्रेड को बढ़ावा देंगे, यानी हम ग्लोबलाइजेशन के कॉन्सेप्ट को यहां पर स्वीकार करने लगे। ठीक है, विदेशी पूंजी और निवेश को देश में बढ़ाओ, यानी विदेश से पूंजी आए हमारे देश में, फॉरेन कैपिटल हमारे देश में आए, लोग हमारे देश में निवेश करें ताकि औद्योगिक विकास और निर्यात को बढ़ावा दिया जा सके। इसके अलावा फेमा भारत में विदेशी मुद्रा बाजार के रखरखाव सुधार को प्रोत्साहित करता था। क्यों? क्योंकि इससे क्या होता है, जो हमारा फेमा था ये विदेशी मुद्रा कहां से आ रही है, कैसे आ रही है और उसका रखरखाव तथा सुधार, इस विदेशी मुद्रा भंडार को और अधिक कैसे हम ग्रोथ करें, इस पर स्ट्रेटजी पर काम ये कर रही थी। फेमा भारत में रहने वाले एक व्यक्ति को पूरी स्वतंत्रता प्रदान कर रही थी। क्या है के लिए? कि वो भारत के बाहर संपत्ति को खरीद सकता है और मालिक बन सकता है। पहले ऐसा नहीं था। पहले ये था, फेरा ये कहता था कि हमारे देश से मुद्रा नहीं लेकर जाओगे और विदेश में बाहर संपत्ति को आप नहीं खरीदोगे। जैसे अब देखो, मान लीजिए मैं इंडिया से बाहर जा रहा हूं लंदन, तो लंदन जब जाऊंगा तो लंदन में मुझे कंपनी खरीदनी है, तो उस कंपनी को खरीदने के लिए मैं क्या करूंगा, इंडिया में reserve bank of Reserve Bank of India को मैं अपनी रुपीज दूंगा और रुपीज के बदले में मैं डॉलर लूंगा। इस डॉलर से मैं यहां पेमेंट करूंगा। तो पहले अलाउ नहीं था, फेरा के अंतर्गत नहीं, आप विदेश में संपत्ति नहीं खरीद सकते हो क्योंकि इससे हमारी विदेशी मुद्रा भंडार कम हो जाएगा। लेकिन फेमा के अंतर्गत अब हमारे देश के इन्वेस्टर बाहर जा सकते थे और वहां पर चीजों को खरीद सकते थे। फेरा और फेमा में अंतर बहुत डीपली देख लेना, बहुत केयर केयरफुली इस कॉन्सेप्ट को देख लेना, आप लोग कंफ्यूज होते हो। पहला अंतर, इसे संसद में जो फेरा था, एफ ई आर ए, जो फेरा था, इसे संसद ने 1973 में मंजूरी प्रदान की थी, 1973 में। और फेमा जो था दिसंबर 1999 में इसको क्या हुआ था, लाया गया था, संसद ने मंजूरी दी थी। ठीक है, फेमा ने यह वर्तमान में लागू नहीं है। क्यों? क्योंकि 1999 में जब फेमा आया तो फेरा वहीं पर समाप्त हो गया, यह वर्तमान में लागू है।
तीसरा, इसमें जो सेक्शंस थे, जो फेरा लगाया गया था, इसमें सेक्शंस की संख्या 81 थी, 81 सेक्शंस बनाए गए थे। ठीक है, आप पैराग्राफ भी बोल सकते हो। तो 81 सेक्शंस इसमें थे और इसमें सेक्शंस की संख्या घटा करके उनचास कर दिया गया, यानी अब इसमें जो सेक्शन की संख्या थी वो पहले से कम हो गई। चौथा पॉइंट, इसे भारत में विदेशी भुगतानों पर नियंत्रण लगाने और विदेशी मुद्रा के सदुपयोग करने के लिए बनाया गया था कि विदेशी भुगतान ज्यादा ना हो, ठीक है, यानी हम डिमोलाइज कर रहे थे किस ट्रेड को डिमोलाइज कर रहे थे। हम ये नहीं चाह रहे थे कि हमारे पूंजीपति कच्चा माल विदेश से मंगाए, हम नहीं चाह रहे थे कि हमारे पूंजीपति विदेश जाएँ। तो यानी ना हम अपने विदेश में, हम कोई विदेश यानी दूसरे कंट्री के साथ कोई इकोनॉमिक एक्टिविटी करें, ये इसके अंतर्गत रिस्ट्रिक्शन था, क्योंकि उसके बदले में हमको पेमेंट करना पड़ रहा था। ठीक है, लेकिन यहाँ पर देखिए जब फेमा आया तो इसका उद्देश्य विदेशी व्यापार और भुगतानों को बढ़ावा देना था कि हम इसमें क्या करते हैं कि विदेश के साथ ट्रेड को, म्यूचुअल ट्रेड को ज्यादा से ज्यादा करें, जो चीज हमारे देश में ज्यादा बन सकती, सस्ती बन सकती है, हम उसको बनाएँ, और जो देश विदेश में बन सकती है, यानी रिकॉर्डो थ्योरी, आपकी हैबलर के अवसर लागत सिद्धांत, जेएस मिल का सिद्धांत या हैक्सन ओलिन का सिद्धांत, ये यहाँ पर इफेक्टिवली काम करने लगा था। ठीक है, ऐसा नहीं था कि हम सेल्फ डिपेंड हो, हम आटा, ओ, हम क्या कहते हैं, गेहूँ भी उत्पादन करें, हम चावल भी उत्पादन करें, नहीं। यहाँ पर उद्देश्य था कि जिस पर आपका स्पेशलाइजेशन ज्यादा है आप उसका उत्पादन करिए, और जिस चीज पर आपका स्पेशलाइजेशन कम है या जिसकी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट ज्यादा है आप उसको विदेश से इंपोर्ट कर लीजिए। यानी यहाँ पर इंटरनेशनल इकोनॉमिक्स की जो थ्योरी थी वो इफेक्टिवली काम करने लगी थी, और इसके परिणाम स्वरूप यहाँ पर जो आपका फेमा था वो ग्लोबलाइजेशन के कॉन्सेप्ट को पूरी तरह से, प्राइवेटाइज, प्राइवेटाइजेशन के कॉन्सेप्ट को पूरी तरह से स्वीकार करने लगा था। यानी इकोनॉमी लिबरल हो गई थी, प्राइवेट सेक्टर को रिस्पेक्ट देने लगी, ठीक है, और ग्लोबल इकोनॉमी के रूप में कन्वर्ट हो गई, और इकोनॉमी क्लोज्ड की बजाय ओपन इकोनॉमी के रूप में हमको दिखाई पड़ने लगी थी। अगला पॉइंट था, <clears throat> इसमें भारत का नागरिक उसी को माना जाता था जो भारत का नागरिक हो। ठीक है, इसमें जो फेरा का क्या होता था, फेरा के अंतर्गत देखो इसमें जो इंडियन सिटीजनशिप की थी डिफिनीशन, जो भारत में पैदा हुआ था उसी को नागरिक माना जाता था।
ठीक है, लेकिन फेमा के अंतर्गत इसमें अगर कोई व्यक्ति भारत में छह महीना मान रह लेता था तो हम उसको इंडियन सिटीजन की मतलब इंडियन सिटीजन का टैग लगा देते थे। तो ये पी आपका पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन का करके होता था, पीआईओ कहलाता था। कौन? PIO, person of Indian origin. ठीक है, तो फेरा जो सपोर्ट करता था वो पीआईओ को सपोर्ट करता था, लेकिन ये क्या होता था कि इंडियन जो आपका पास नागरिकता सिर्फ जो हमारे देश की ले लेता था, वो अगर छह महीना हमारे पास कोई भी आ जाता था, हमारे विदेश से भी कोई आ जाता था और छह महीना अगर हमारे देश में रह लेता था तो हम उसको इंडियन सिटीजनशिप के अंतर्गत ले लेते थे और फेमा उसके ऊपर इंप्लीमेंट होने लगता था। तो ये एक बेसिक डिफरेंस था, इसको थोड़ा केयरफुली देखिएगा, ये एग्जाम में कई जगह फंसाता है आपको। पीआईओ और जो आपके पास क्या कहते हैं कि इंडियन जो सिटीजनशिप की डिफिनीशन है दोनों अलग है। तो पीआईओ हम लोग हैं, हम और आप, लेकिन अगर कोई अमेरिका से आता है और वो छह महीने रहने के बाद हमारे यहाँ क्या क्या कर लेता है कि आइडेंटिटी कार्ड को ले लेता है, सिटीजनशिप को स्वीकार कर लेता है, तो हम उसको इंडियन सिटीजन मानेंगे, लेकिन पीआईओ के अंतर्गत उसको यहीं पर पैदा होना अनिवार्य था। छठा नंबर, फेरा जो था इसमें क्रिमिनल अपराध की श्रेणी में अगर फेरा का कोई उल्लंघन करता था तो जैसे क्राइम आपने कर दिया था, क्राइम वाले सारे धाराएँ आपके पास इंप्लीमेंट होने लगती थी। लेकिन फेमा के अंतर्गत इसे दीवानी अपराध की श्रेणी में अंतर्गत रखा गया था, क्राइम के अंतर्गत जैसे नहीं रखा गया था। और जैसे फेरा का आपने उल्लंघन कर दिया तो इसके दोषी पाए जाने पर सीधे सजा का प्रावधान था, क्योंकि यह तो क्रिमिनल अपराध की तरह था, तो जब क्रिमिनल अपराध की तरह था तो इसमें सीधे सजा दी जाती थी। इसमें दोषी पाए जाने पर आप सजा तभी होगी जब व्यक्ति को नोटिस की तिथि तक 90 दिनों के भीतर निर्धारित अर्थदंड जमा न कर दे। तो इसमें जो पनिशमेंट था उसके अंतर्गत नोटिस जाती थी, क्योंकि दीवानी अपराध की श्रेणी में रखा गया था। दीवानी अपराध के अंतर्गत आपको पहले 90 दिन के अंदर नोटिस जाती थी, फिर आपको एक पेनाल्टी लगाई जाती थी और फिर उस पेनाल्टी को आपको फुलफिल करना पड़ता था, उसके आधार पर आपको करना पड़ता था। तो वो कैटेगरी यहां पर चेंज की गई। अगला आठवां नंबर, इसके अंतर्गत एक मिनट जस्ट, इसके तहत मुकदमा दर्ज होते ही आरोपी दोषी माना जाता था। अगर आप फेरा के अंतर्गत आपके अंदर कोई आपने गलत काम कर दिया तो तुरंत मुकदमा दर्ज हो जाएगा और आपको जो आरोपी होगा वो दोषी हो जाता था और उसे यही साबित करना होता था कि वो दोषी नहीं, इसका मुकदमा चलता था। इसमें किसी गुनाह के संबंध में सबूत देने का बोझ आरोपी पर नहीं होता है, बल्कि जिसने किया है केस, बल्कि फेमा लागू करने वाले अधिकारी पर होता है कि आप प्रूफ करिए कि हमने गलत काम किया है यहाँ पर, या मेरे द्वारा आपके नियम का उल्लंघन हुआ है तो उनको करना होता था, मैं डिफेंस मोड में नहीं जाऊँगा। तो ये बेसिक आठ पॉइंट थे जो दोनों के बीच में अंतर को डिफाइन करते हैं। आगे बढ़ते हैं। विदेशी मुद्रा विनिमयन, कोई भी देश पूर्ण रूप से आत्मनिर्भर नहीं बन सकता है, ठीक है। तो उस समय क्या होता है, कुछ ना कुछ हम विदेशी मुद्रा भंडार अपने पास रखते थे और उस विदेशी मुद्रा भंडार को ये लगता था कि मिसयूज ऑफ द मनी ना हो, इसलिए एक उन्नीस सौ सैंतालीस, सॉरी, उन्नीस सौ तिहत्तर, ये गलत यहाँ पे उन्नीस सौ तिहत्तर में एक कानून बनाया गया और जिसे उन्नीस सौ निन्यानवे में संशोधित कर दिया गया। तो इसलिए हमारे पास फेरा और फेमा ये दो वर्ड हमारे पास टेक्निकल वर्ड आ गए। 1973 में जब विदेशी विनिमय अधिनियम 1900 आपका फेरा बनाया गया तो इस कानून के तहत रिजर्व बैंक को विदेशी मुद्रा का संरक्षक बनाया गया था कि जितनी फॉरेन करेंसी हमारे देश में आएगी वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया उसका कस्टोडियन होगा और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को ही आप अपनी मुद्रा दे करके जिस कंट्री के साथ आप ट्रेड कर रहे हो उस कंट्री की मुद्रा आपको लेना पड़ेगा। ठीक है, यह कानून विदेशी मुद्रा संरक्षण पर अधिक बल देता था कि हम मिसयूज ऑफ द मनी ना करें, ज्यादा अनावश्यक ट्रेड ना करें, हमारा विदेशी मुद्रा भंडार हमारे इमरजेंसी के लिए रहे। इसलिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का ये टारगेट था कि हम ज्यादा अनावश्यक ट्रेड पर फोकस ना करके क्लोज्ड इकोनॉमी के कॉन्सेप्ट को स्वीकार करें तथा उसी के आधार पर इकोनॉमी को संचालित करें। इसके प्रावधानों को उल्लंघन करने पर कठोर सजा के प्रावधान बनाए गए थे। आगे, जब हमारे पास उन्नीस सौ इक्यानवे में आर्थिक संकट आए थे तो आर्थिक संकट क्या था कि जो हमारा पास जो फॉरेन एक्सचेंज आपके पास स्टॉक था वो मात्र दो हफ्ते या एक हफ्ते, कुछ जगह पे मैंने लिखा एक हफ्ते, कुछ जगह पे दो हफ्ते मिलता है। हमारे पास इतना कम भंडार बचा था विदेशी मुद्रा का कि हम बहुत कम अपने आयात को संपादित कर सकते थे। तो इसलिए सरकार ने क्या कहा कि हमारे पास एक नई इकोनॉमिक पॉलिसी है और उस इकोनॉमिक पॉलिसी के अकॉर्डिंग अब हमको फॉरेन एक्सचेंज में जो रेगुलेशन एक्ट है इसको चेंज करके इसे फेमा के रूप में कन्वर्ट करना चाहिए, नहीं तो हमारे पास जो विदेशी व्यापार का शेयर है वो बहुत कम हो जाएगा और हमारी इकोनॉमिक क्राइसिस में इकोनॉमिक क्राइसिस में फंस जाएगी। और उस समय पेट्रोलियम उत्पाद जो थे वो बहुत ज़्यादा इंपोर्ट किए जा रहे थे और पेट्रोलियम उत्पाद को इंपोर्ट करने के परिणाम स्वरूप वो क्या कहते हैं इंपोर्ट करने के परिणाम स्वरूप हमको बहुत अधिक मात्रा में विदेशी मुद्रा को देना पड़ रहा था। ठीक है, तो अगर मेरे पास विदेशी मुद्रा भंडार कम हो जाएँगे तो निश्चित रूप से इसका इंपैक्ट हमारे लिए पॉजिटिव, हमारे लिए विदेशी मुद्रा को मैनेज करना बहुत जरूरी था। विदेशी मुद्रा के लिए हमको कुछ नियम बनाना जरूरी था और फेमा के तहत जो हमारा प्रावधान बना, यहाँ पर देश के निवासी जिसको हम पीआईओ कहते हैं, गैर निवासियों के मध्य होने वाले विदेशी मुद्रा के लेन देन के लिए नियम तथा कानून बनाए गए हैं। कानून के अलग-अलग भाग हैं जो मतलब इस कानून के अधिकार, जो आपके फेरा के अधिकार, फेमा के अधिकार क्षेत्र को डिफाइन कर रहे थे। ठीक है, ये कहाँ देखो, तो ये देखो पी आर आई, जिसको डिफिनीशन पी आई ओ कहते हैं या पी आर आई कहते हैं, जो हमारे पास फेरा था, सॉरी जो यहाँ, यहाँ पे देखो फेमा जो था हमारा कहते हैं परमानेंट रेसिडेंट्स ऑफ इंडिया पर लागू होता था। गौरतलब है पी आर आई से आशा केवल एक व्यक्ति से नहीं अपितु कोई हिंदू अविभाजित परिवार, भारत में पंजीकृत कोई कंपनी, एजेंसी, संस्था, फर्म, तीसरा पीआरआई द्वारा विदेश में संचालित कोई कंपनी, ऑफिस, संस्था, फर्म, एजेंसी आदि, किसी विदेशी कंपनी, किसी विदेशी कंपनी की भारत में खोली गई कोई शाखा आदि को भी पीआरआई की श्रेणी के अंतर्गत रखा जाता था, बशर्ते वो उसने छह महीने हमारे देश में काम कर लिया हो। ठीक है, तो इसके लिए अगर कोई फेरा, फेमा का उल्लंघन करता है तो फेरा का उल्लंघन करने के लिए डायरेक्टरेट ऑफ इन्फोर्समेंट जो है ये प्रशासनिक निकाय है, यहां पर कंप्लेन किया जाता था और यहां पर कंप्लेन करने के परिणाम स्वरूप वो उसके विरुद्ध एक्शन ले सकता था। अगला है पीआरआई जो हमारे पास होता है, पीआरआई की डिफिनीशन बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेशन हुई। स्थायी भारतीय निवासियों जो इस कानून के दायरे में आते थे को परिभाषित किया गया है। किसी व्यक्ति पीआरआई होने के लिए मुख्यतः दो शर्तें रखी गई थी। ये शर्तें थी कि निवास, जो निवास की समयावधि है तथा दूसरी शर्त निवास का कारण। तो पहली शर्त थी कि देश में कम से कम छह महीने का उसका निवास होना चाहिए और दूसरा शर्त है कि वो कोई बिजनेस एक्टिविटी कर रहा हो, उस कारण से हमारे देश में आया हुआ हो, तो उस व्यक्ति को इसके अंतर्गत पीआरआई के अंतर्गत रखा जाता था। ठीक है, <clears throat> अगला हमारे पास पॉइंट है, हाँ, विदेशी मुद्रा तथा प्रतिभूतियों के संबंध में प्रावधान। तो कानून के अंतर्गत विदेशी मुद्रा तथा प्रतिभूतियां जो हमारे पास थी, foreign exchange and foreign security, दो टर्मिनोलॉजी यूज की जाती है, फॉरेन एक्सचेंज और फॉरेन सिक्योरिटीज। जब हम मुद्रा की बात करते हैं, विदेशी मुद्रा की बात करते हैं, तो फॉरेक्स के अंतर्गत काउंट होती है। जैसे हम डॉलर डायरेक्ट आ गए या हमारे पास पाउंड आ गए, तो डायरेक्ट जब ये चीजें आती है तो इनको हम फॉरेक्स कैटेगरी।
करेंसी के अंतर्गत रखते हैं। लेकिन अगर हमारे पास कोई ऐसी प्रतिभूतियाँ आती जो विदेशी विदेशी कंपनियों में हम निवेश करते हैं या अदर जगह पर निवेश करते हैं, उन सिक्योरिटी पेपर को अगर हम लाते हैं तो वो फॉरेन सिक्योरिटीज के अंतर्गत हम उनको कैलकुलेट करते थे। तो इसके अंतर्गत जो विदेशी मुद्रा तथा प्रतिभूतियाँ थी उनको दो कैटेगरी में हम लोगों ने बांटा था, ठीक है। इसके तहत ऐसे किसी व्यक्ति से विदेशी मुद्रा या प्रतिभूति को लेन देन करना जिसे रिजर्व बैंक द्वारा अधिकृत ना किया गया हो, किसी गैर निवासियों के पक्ष में किसी प्रकार का भुगतान तथा भारत में किया गया कोई भुगतान जिसके कारण विदेश में किसी संपत्ति या परिसंपत्ति का अर्जन होता है को प्रतिबंधित किया गया था। यानी जो हवाला व्यापार, आपने बड़ा नाम सुना होगा हवाला व्यापार, तो हवाला व्यापार के अंतर्गत यानी विदेश में किसी संपत्ति या परिसंपत्ति का अर्जन होता है, ठीक है। आप गलत नाम से या गलत तरीके से चीजों को डेवलप कर रहे हो, ठीक है, तो इनको भी इसके अंतर्गत प्रावधान में रखा गया। आगा है चालू खाते से संबंधित लेन देन का प्रावधान। तो आपने जब balance of payment international economics में आपने पढ़ा होगा बैलेंस ऑफ पेमेंट के अंतर्गत, तो फेमा के अंतर्गत चालू खाता आपने देखा होगा, वहाँ पे दो प्रकार के खाते आपने पढ़े होंगे इंटरनेशनल इकोनॉमिक्स में। एक आपने पढ़ा होगा फेर, ओ सॉरी, एक आपने पढ़ा होगा चालू खाता, दूसरा आपने पढ़ा होगा पूंजी खाता। और इस प्रकार चालू खाते के अंतर्गत किसी देश में निवासियों तथा गैर निवासियों के मध्य होने वाले उत्पाद या सेवाओं के आयात और निर्यात को कहते हैं कहते हैं रिमिटेंस, डोनेशन, लाभ, ब्याज आदि का रिकॉर्ड दर्शाया जाता था। और फेमा कानून में चालू खाते से संबंधित भुगतानों के लिए नियम बनाए गए थे। ये पॉइंट आप याद रखिएगा, जिसे हम लोग क्या कहते हैं फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट यानी करंट अकाउंट ट्रांजैक्शन रूल 2000 नाम दिया गया था। इसके अंतर्गत तीन अनुसूचियाँ थी। पहली अनुसूची नंबर शेड्यूल नंबर वन थी, सेक्शन नंबर वन भुगतान प्रतिबंध। इसके जैसे लॉटरी टिकट लग गई है, आपके पास मैसेज आता होगा, ठीक है, इसको फिशिंग बोलते हैं कि आपकी विदेश में लॉटरी लग गई है, आप इतना ले सकते हो। तो ये अनुसूचित भुगतान प्रतिबंध था, यानी भुगतान प्रतिबंधित था। इसके तहत लॉटरी टिकट, प्रतिबंधित मैगजीन, फुटबॉल टीम को खरीदना, किसी भारतीय द्वारा विदेश में स्थित अपनी कंपनी शाखा को निर्यात की एवज में कमीशन देना, लॉटरी की जीत को बाहर भेजना, रेसिंग आदि से प्राप्त आय को भेजना प्रतिबंधित था। फेमा के अंतर्गत आप नहीं यह काम कर सकते हो, ठीक है। मान लो आपके पास आता कि आपने अमेरिका की इस कंपनी में इतने लाख आपने जीता होगा, फेमा तुरंत रिस्ट्रिक्ट कर देगा कि इनलीगल एक्टिविटी, कोई ऐसी एक्टिविटी जो गवर्नमेंट में रजिस्टर्ड नहीं है या गवर्नमेंट की नजर में नहीं है, आप उससे पैसे नहीं ले सकते हो। इनको फिशिंग रखा गया। फिशिंग का मतलब होता है आपको एक ईमेल आती है कि आपने इतने डॉलर का डॉलर जीत लिए हैं, जीतने के बाद आप निम्न सूचनाएँ हमें प्रेषित करें। वो सूचनाएँ आपकी क्या होती हैं, सारी सूचनाएँ आपसे ले लेते हैं और वो अब आपको उनके फिशिंग का मतलब उनकी जाल में आप फंस गए हो, वो डेटा आपका चुरा लिए हैं। अब आपका डेटा के साथ अब आपके साथ प्ले कर रहे हैं। प्ले करेंगे क्यों? क्योंकि आपका नाम चेंज नहीं होगा, आपका अकाउंट नंबर नहीं चेंज होगा, आपका आधार नहीं चेंज होगा, आपका अदर इंफॉर्मेशन चेंज नहीं होगी, तो आप फिशिंग का शिकार हो गए हो। मतलब आपका जो डेटा है वो उनके हाथ में आ गया, वो आप अब आपको क्या करते हैं, कहीं ना कहीं ब्लैकमेल भी कर सकते हैं। तो इन चीजों को सरकार ने देखो तुरंत यहाँ पर फेमा अनुसूची के अंतर्गत, क्योंकि इसमें विदेशी मुद्रा का भुगतान हो रहा है, तो इन एक्टिविटी को रोका गया। गौरतलब है कि निर्यात की एवज में कमीशन का डॉलर में भुगतान करना प्रतिबंधित है। कि हमने एक्सपो क्या हुआ, आपका जो कमीशन एजेंट है उस डॉलर में भुगतान कर रहा हो, मतलब हम इनलीगल एक्टिविटी को प्रमोट नहीं करना चाहते। तो FEMA direct in management act के अंतर्गत इन चीजों को लाया कि नहीं, कुछ एक्टिविटी है जिनका भुगतान हम नहीं इसमें स्वीकार करेंगे और वो भुगतान प्रतिबंधित रहेंगे और उन प्रतिबंधित भुगतानों को आपको देखना पड़ेगा। तो ये बड़ा जरूरी था, नहीं तो क्या करते थे बड़े-बड़े एक्सपोर्टर, क्या करते थे, कमीशन लेते थे कि हम आपको इस कंपनी में इस कंट्री में इतना एक्सपोर्ट करा देंगे, हमारा कमीशन क्या होगा। इससे इनलीगल एक्टिविटी प्रमोट होती। तो इनलीगल एक्टिविटी से बचने के लिए सारे काम किए गए थे। ओके, रुपए, जबकि रुपए में कितनी भी राशि का कमीशन दिया जा सकता था। इसके अतिरिक्त चाय, तंबाकू के निर्यात की स्थिति में कुल राशि का 10% तक कमीशन डॉलर में देने की छूट इसमें रखी गई। आगा है, आगे है अनुसूची टू, भुगतान के लिए केंद्र सरकार की पूर्व मंजूरी तो फेमा के अंतर्गत जो आपका शेड्यूल टू था, इसके अंतर्गत आपको अगर कोई विदेशी मुद्रा का पेमेंट करना है या रिसीव करना है तो आपको परमिशन लेनी जरूरी थी। इसके तहत जैसे सांस्कृतिक यात्रा से संबंधित खर्च, मैं जाना चाहता हूं अमेरिका, वहां के कल्चर को देखने के लिए, वहां पे रीति रस्म को देखने के लिए, तो आपको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से, क्योंकि miss use of the money ना करो, क्योंकि आप डॉलर ले रहे हो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से, ठीक है। सरकार या सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों द्वारा विदेश निवेश या पर्यटन को बढ़ावा देना। अगर आप विदेश जाना चाहते हो, पर्यटन करने चाहते हो, स्विट्जरलैंड देखना चाहते हो, तो क्या होता है कि उससे हमारे देश में मनी क्राइसिस ना हो जाए, तो उस मनी क्राइसिस के एक क्या होता है एवरेज में हमको देखना पड़ता है कि कितने लोगों को टूरिज्म का हम क्या करते हैं, वीजा पास करते हैं और अदर को नहीं। या विदेशी प्रिंट मीडिया में किसी विज्ञापन को खर्च करने के लिए कि हम विदेश के अखबार में कुछ देना चाहते हैं तो वो भी डॉलर लेगा।
इनाम की राशि स्पोर्ट्स संबंधी स्पॉन्सरशिप के लिए विदेश में एक डॉलर लाख डॉलर से अधिक खर्च, विदेश में टेलीविजन या इंटरनेट सेवा उपलब्ध करवाने के लिए किराए में लिए गए ट्रांसपोर्टर के किराए का भुगतान आदि को शेड्यूल टू में रखा गया। और शेड्यूल तीन था, भुगतान के लिए रिजर्व बैंक की पूर्व मंजूरी आवश्यक थी। तो देखो, एक में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की मंजूरी आवश्यक थी और दूसरे में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की। ठीक है, शेड्यूल तीन के अंतर्गत इसके तहत कोई व्यक्ति एक वित्तीय वर्ष के दौरान दो लाख पच्चीस पचास हजार अमेरिकी डॉलर की सीमा के भीतर निम्न उद्देश्यों के लिए विदेशी मुद्रा का लाभ उठा सकता है। और वो उद्देश्य कौन-कौन से हैं तो आप देख लो, जैसे भूटान तथा नेपाल के अतिरिक्त किसी देश में निजी यात्रा का खर्च। अगर आप भूटान और नेपाल जाते हो तो ठीक है, हम ये नहीं काउंट करेंगे, ठीक है, आप वहाँ जाकर खर्च करेगा। वैसे वहाँ अपनी ही मुद्रा चलती है, वो नेपाल का थोड़ा सा चेंजेस है, बट इसको काउंट। गिफ्ट या डोनेशन, आप गिफ्ट और डोनेशन याद रखिएगा, इस सीमा के अंतर्गत ही आपको करना पड़ेगा। ये आपको रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से मंजूरी लेनी पड़ेगी। इसके अलावा आप देख सकते हो विदेश में रोजगार हेतु जाना, विदेश में प्रवास हेतु जाना, विदेश में अपने संबंधियों का खर्च भेजना, व्यापार के लिए यात्रा, चिकित्सा उपचार के लिए रोगी के संबंध में यात्रा करना, विदेश में चिकित्सा का खर्च आप अगर इलाज कराने जाते हो, विदेश में शिक्षा का खर्च अगर आप पढ़ने जाते हो तो आपको रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से परमिशन लेनी पड़ेगी। और ये permission reserve bank of India two fifty thousand अमेरिकी डॉलर तक आपको परमिशन प्रदान करेगा कि आप इतनी विदेशी मुद्रा को खर्च कर सकते हो, लेकिन इसके ऊपर आप विदेशी मुद्रा खर्च नहीं कर सकते हो। ठीक है, गौरतलब है कि विदेश में प्रवास, चिकित्सा, शिक्षा हेतु खर्च, देखो तीन चीजों को इसमें, प्रवास अगर विदेश में आप रहते हो, मेडिकल पे खर्च कर रहे हो या एजुकेशन में, कोई व्यक्ति इतनी डॉलर से अधिक भी खर्च कर सकता है यदि प्रवास किए जाने वाले देश, चिकित्सा संस्थान और विश्वविद्यालय इसकी पुष्टि कर देता है कि नहीं, वो रिसर्च का काम कर रहा है, रिसर्च के काम में इतने में काम नहीं चलेगा, कुछ आप परमिशन बढ़ाइए, तो इस पे रिवाइज हो जाता था ड्राफ्ट और आरबीआई उसको संशोधित भी कर देता था कि नहीं चिकित्सा के लिए हो सकता है मेडिकल इमरजेंसी आपकी ज़्यादा हो, लेकिन अदर चीज़ों के लिए उन्होंने लिमिटेशंस को वर्क किया था ताकि विदेशी जो मुद्रा होती है उसका मिसयूज ना हो और आपके देश के लिए प्रॉपर खर्च हो सके और हमारी इकोनॉमी ऑप्टिमाइजेशन या एक प्रॉपर गति से चल सके। ये था फेरा और फेमा। तो आज का।